नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
दोस्तों, बिहार पीसीएस के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए मॉक टेस्ट की सीरीज है और General Science के क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। साइंस के क्वेश्चन है, कुल मिलाकर 100 एमसीक्यूज है। अपनी तैयारी को परखने का ये अच्छा तरीका हो सकता है। देखिए, पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें कहा जा रहा है कि सेब का निम्नलिखित में से किस कुल से संबंध है, यानी किस फैमिली का एप्पल होता है, ये आपको बताना है। तो रुटेसी फैमिली का होता है, रोजेसी का होता है, कैरिकेसी का होता है या फिर मुजैसी का होता है। ई वाला ऑप्शन हमेशा की तरह है, लेकिन इसमें आप ध्यान से अगर देखें तो बी वाला ऑप्शन इसका सही है। ठीक, बी वाले विकल्प को हम चुनेंगे। सेब जो है वो रोजेसी कुल का होता है, बाकी पपीते को अगर आप देखें तो वो कैरिकेसी से बिलोंग करता है। रुटेसी का होता है नींबू और मुजैसी का होता है केला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखते हैं। सोलेनेसी फैमिली से किसका संबंध है आप बताइए। मतलब सोलेनेसी फैमिली जो है उसका मेंबर कौन है? चाय है, कपास है, जूट है या फिर आम है? तो आप देख सकते हैं कि इसमें जितने भी पौधों के नाम दिए हैं, जितनी भी फसलों के नाम दिए हैं, एक भी सही तरीके से मैच नहीं कर रहा है। तो ई वाले को चुनते हैं। तंबाकू जो है वो सोलेनेसी कुल का है और तंबाकू की पत्तियों को सुखाने की जो प्रक्रिया है उसको रचाई यानी क्यूरिंग कहा जाता है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। फिलहाल इसमें से ई वाले ऑप्शन को हमने सेलेक्ट किया। प्रश्न संख्या तीन को देखते हैं। भारत में किस वर्ष को राष्ट्रीय बाजरे के वर्ष के रूप में मनाया गया, यानी ये नेशनल मिलेट, मिलेट ईयर के तौर पे सेलिब्रेट किया गया, तो ये कौन सा वर्ष था? नीचे संख्याएं दी हुई हैं। और आप जानते हैं कि 2018 जो था बीत गया, तो 2018 इसे राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के तौर पे मनाया गया। और इसके अलावा 2023 जो है इसको अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के रूप में मनाने का ये प्रस्ताव है, जिसको कि मंजूरी भी मिली। फिलहाल इसमें से हमें ये बताना था कि कब मनाया गया था, तो वो 2018। प्रश्न संख्या चार को देखते हैं। कहा जा रहा है कि कौन सी ऐसी वेराइटी है जिसका संबंध मिलेट से नहीं है, यानी बाजरे से नहीं है। बाजरा एक मोटा अनाज है और ताकतवर होता है। बताइए इसमें से कौन सी प्रजाति इसकी नहीं है? तो R H B one twenty seven है, ये लैब, लैब वाले नाम है। लेबोरेटरी में जिस तरीके से बीजों को ईजाद किया जाता है, आजकल सब में मॉडिफिकेशन चलता है, तो वहाँ पर ये नाम रखे जाते हैं। जब ये बाजार में उतरती हैं किसमें, तो इनके नाम थोड़े बदल जाते हैं। फिलहाल यहाँ आप देखें एच एच बी है और आई सी एम फोर है। इसके बाद पूसा कंपोजिट है, पूसा वाले उसमें प्रयोगशाला में विकसित किया हुआ। तो आप देखकर बताएं। देखिए इसका करेक्ट आंसर ई होना चाहिए। अब ई वाले को हमने क्यों चुन लिया, तो असल में सभी विकल्प जो हैं जितने आप देख रहे हैं ये सभी बाजरे की नई वेराइटी है, नई नई किस्में हैं, तो आपको पता होना चाहिए। मतलब इसमें आर एच बी वाला भी आता है, पूसा कंपोजिट भी आता है, एच एच बी भी आता है, जितने हैं वो सब आते हैं। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं। कौन सा पौधों की प्रतिकूल परिस्थितियों के प्रति सहन क्षमता में वृद्धि करता है, मतलब कौन से पदार्थ के द्वारा ये संभव हो पाता है। और ये जो पदार्थ है यानी तत्व है असल में वो एंजाइमों की क्रियाशीलता को भी बढ़ाने का काम करता है। तो इसमें बताएं, और दोस्तों आप जानते हैं कि पोटेशियम जो होता है ना वो इस प्रकार की क्रिया करता है, मतलब पौधों के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। प्रतिकूल परिस्थितियों में भी पौधे सर्वाइव कर सकते हैं अगर उन्हें पोटेशियम की कमी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छः को देखते हैं। कौन सी किस्म की यहाँ जो प्रजाति दी हुई है फसलों की, उसमें कौन सी किस्म का संबंध दलहनी फसल से नहीं है, मतलब वो दलहन नहीं है, उससे दाल नहीं पैदा होती है। तो सूर्या है, पूसा चमत्कार है, प्रगति है और सम्राट है। इसे आप देखिए। और आप जानते हैं कि इसमें जितनी भी वैरायटी दी हुई है, पहले तो आप ई वाले को सेलेक्ट कर लीजिए। असल में जो दलहनी फसलें हैं उनकी महत्वपूर्ण किस्मों में ये सब आती हैं, जैसे कि मटर की वैरायटी में रचना, अपर्णा और सपना आती हैं, और मसूर की जो वैरायटी है उसमें पंत एल चार सौ छः इस तरह की प्रजातियों को आप देखते हैं। सम्राट, प्रगति, सूर्या, पूसा चमत्कार, ये सब चने की प्रजाति हैं। राधे चना होता है, ठीक, दिग्विजय भी होता है, अच्छे अच्छे नाम होते हैं। तो ये सब हम देख रहे हैं। तो ई वाले को चुन लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात को देखते हैं। जलवायु के आधार पर कौन सा फल शीतोष्ण कटिबंधीय फलों में शामिल किया गया है? शीतोष्ण कटिबंधीय यानी जो टेम्परेट फ्रूट्स होते हैं उसमें शामिल किया गया है। तो बताइए इसमें ग्रेप्स होते हैं, ऑरेंज होते हैं, या स्ट्रॉबेरी को हम डालेंगे या पॉमग्रेनेट को डालेंगे, बताइए। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। ये स्ट्रॉबेरी है जिसे कि हम इस कैटेगरी में यानी शीतोष्ण कटिबंधीय फलों में डालते हैं। आगे बढ़ते हैं। वैसे उष्ण कटिबंधीय जो ट्रॉपिकल फ्रूट्स होते हैं उसमें आप देखें आम, पपीता, अनानास, केला भी उसी में आता है, और शरीफा उसमें आता है, जैक फ्रूट यानी कटहल उसमें आता है, फल के तौर पे भी खाया जाता है, सब्जी भी बनती है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या आठ को देखते हैं। यहाँ पे आप देखें टेनई वो यानी ये एक सुअर की प्रजाति है, तो भारत के किस उत्तर पूर्वी राज्य में ये पाई जाती है? तो मिजोरम में पाई जाती है, मेघालय, सिक्किम या फिर असम, बताएं। देखिए सुअर की जो नस्लें हैं उसमें देखें तो घुंघरू नाम की एक वेराइटी होती है जो कि काफ़ी अच्छी, और ये पश्चिम बंगाल में पाई जाती है, और ड्रम, ड्रम या ड्रूम कहा जाता है, ये असम में पाई जाती है। अब यहाँ टेनई वो पूछा गया है तो टेनई वो जो है ये नागालैंड में पाई जाती है। सूअरों की बहुत सारी प्रजातियाँ होती हैं, जितना आप सोच रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा। अब इसमें नागालैंड कहीं दिया नहीं है तो हम ई वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नौ को देखते हैं। पाश्चुरीकरण यानी पाश्चुराइजेशन जो होता है उसके संबंध में जो स्टेटमेंट दिए हैं गलत की तलाश आपको करनी है, बताइए। तो बहत्तर डिग्री सेल्सियस तापमान पे पंद्रह सेकंड तक अगर दूध को गर्म किया जाए तो उसमें जो जीवाणु हैं वो नष्ट हो जाते हैं। पाश्चुरीकरण से दूध के गुणों का ह्रास नहीं होता है, मतलब दूध के गुण यथावत बने रहते हैं, हानिकारक चीज़ें समाप्त हो जाती हैं। और दूध को गर्म करके फिर से पाँच डिग्री सेल्सियस तक ठंडा करने पर उसके जीवाणु नष्ट होते हैं, ऐसा भी कोई प्रोसेस होता है। होम पाश्चुरीकरण में यानी होम पाश्चराइजेशन जो होता है उसमें तिरसठ अंश, माफ कीजिए, तिरसठ डिग्री सेल्सियस तापमान पे पंद्रह मिनट तक अगर दूध को गर्म किया जाता है, एक तय अवधि होती है, तो जीवाणुओं को नष्ट करने की प्रक्रिया उससे पूर्ण हो जाती है। अब बताइए कि पाश्चराइजेशन के बारे में इसमें से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन कौन सी है। ध्यान से अगर देखें तो इसका डी वाला गलत है। असल में बहत्तर डिग्री सेल्सियस तापमान पर अगर पंद्रह सेकेंड तक दूध को गर्म किया जाता है और फिर से पाँच सेकेंड तक, पाँच डिग्री सेल्सियस तक ठंडा कर दिया जाता है तो जीवाणु नष्ट हो जाते हैं, गुण भी नहीं खत्म होता, और यही प्रक्रिया कहलाती है पाश्चराइजेशन। लेकिन होम पाश्चुरीकरण में होता यह है कि तिरसठ डिग्री सेल्सियस तापमान पे करीब तीस मिनट तक दूध को गर्म करना पड़ता है।
इसकी जो अवधि है वो तीस मिनट की है और उसके बाद जीवाणुओं को नष्ट करने की प्रक्रिया वहाँ से पूर्ण हो जाती है। तो गाँव में ये प्रक्रिया लोकप्रिय है। आगे बढ़ते हैं, डी वाला गलत था। प्रश्न संख्या दस को देखते हैं। यहाँ कहा जा रहा है कि गाय का दूध पीले रंग का होता है, हल्का पीलापन उसमें होता है, इसी आधार पर आप अंतर करते हैं कि ये गाय का दूध है कि भैंस का दूध है। तो बताएं कि ये किस वजह से होता है, ये पीला रंग जो है ये किस पदार्थ की वजह से होता है। तो दूध में एक मिठास पाई जाती है जो कि लैक्टोज होती है, शर्करा का जो प्रकार होता है वो लैक्टोज होता है। हालांकि दूध में पीले रंग के पीछे जिम्मेदार कारण क्या है, ये कैरोटीन होता है, ठीक है, तो कैरोटीन को आप चुनेंगे। आगे बढ़ते हैं, शर्करा की उपस्थिति की वजह से दूध का रंग पीला नहीं होता है, वो कैरोटीन की वजह से होता है। आगे देखें प्रश्न संख्या ग्यारह, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ये नई दिल्ली में है, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है, भारतीय चीनी संस्थान आपका कानपुर में है और राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड जो है ये आनंद में पड़ता है, मतलब गुजरात में है। अब बताइए कि गलत क्या है इसमें से। तो गलत इसमें अगर देखें आप तो कोई भी नहीं दिखाई देता है। आप ई वाले ऑप्शन को पहले सेलेक्ट कर लीजिए। देखिए जो कृषि अनुसंधान परिषद है वो नई दिल्ली में है, ठीक बात है। लखनऊ में गन्ना अनुसंधान संस्थान है, भारतीय चीनी अनुसंधान संस्थान, माफ कीजिए चीनी संस्थान जो है असल में वो कानपुर में है और आनंद में है डेयरी विकास बोर्ड, ठीक दिया है। प्रश्न संख्या बारह को देखते हैं। ग्रे रिवॉल्यूशन यानी ग्रे क्रांति जो है, धूसर क्रांति इसको कहा जाता है, इसके संबंध में आप देखें कौन सा इसमें से विकल्प सही है, ये किससे संबंधित है असल में। तो अंडा अंडा या फिर पोल्ट्री उत्पादन में इसे देखा जाता है, मतलब इस क्रांति में अंडे के संवर्धन पे बल दिया गया, पोल्ट्री उत्पाद जो होते हैं, और कपास उत्पादन की वृद्धि का इसमें समावेश है, या फिर उर्वरक को बढ़ावा देने के लिए चलाई गई थी, या कृषि के सभी क्षेत्रों में ग्रे रिवॉल्यूशन। तो आप जानते हैं कि ये उर्वरक से संबंधित है, खाद और जो फर्टिलाइजर होते हैं उनसे जुड़ी हुई है, तो इसमें से आप सी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। बाकी इंद्रधनुषी क्रांति जो होती है उसमें कृषि के सभी क्षेत्रों के उत्पादन पर जोर दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तेरह को देखते हैं। यहाँ पर कॉफी बोर्ड, रबर बोर्ड और तंबाकू बोर्ड इत्यादि दिए हुए हैं, उनका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मतलब वो है कहाँ पे असल में, ये बताया गया है। तो आपको ये बताना है सही कौन सा है इसमें से। तो कॉफ़ी बोर्ड का कोट्टायम केरल में है, रबर बोर्ड जो है वो बंगलुरु मतलब कर्नाटक में है, पुणे महाराष्ट्र में तंबाकू बोर्ड और अंगूर प्रसंस्करण वाला जो है ये पुणे में ही है, मतलब महाराष्ट्र। अब बताइए इसमें से सही कौन सा है, ऐसा दिया हुआ है यहाँ पे, तो हम डी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि सब नहीं सही है इसमें, सिर्फ जो है डी वाला वही सही है, ठीक। डी वाला जो दिया है ना, पुणे महाराष्ट्र में ये ग्रे प्रोसेसिंग बोर्ड का हेडक्वार्टर है, ठीक दिया है। बाकी कॉफ़ी बोर्ड का बंगलुरु में पड़ता है, रबर बोर्ड का कोट्टायम में पड़ता है, कोट्टायम मतलब केरल में पड़ता है। गुंटूर जो आंध्र प्रदेश का है वहाँ पे तंबाकू बोर्ड का है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौदह को देखें। निम्नलिखित में से किसे पारिस्थितिकीय या वानस्पतिक उभयचर के रूप में जाना जाता है? पारिस्थितिकी उभयचर भी कहेंगे तो गड़बड़ नहीं होगा, लेकिन यहाँ बात वनस्पति की हो रही है, तो वानस्पतिक उभयचर के रूप में जाना जाता है और ये उच्च अनुकूलन क्षमता युक्त होता है। उभयचर की जो परिभाषा है उसके हिसाब से वो पानी में भी सर्वाइव कर सकता है और जमीन पर भी, मतलब स्थल और जल दोनों के लिए अनुकूल होता है। तो ऐसा कौन सा वृक्ष या कौन सी वनस्पति की प्रजाति है आपको बताना है। तो ये मैंग्रोव होते हैं, ठीक है, बाकी तो ये स्थलाकृतियों के नाम है जो कि बनती हैं, प्रकृति के द्वारा बनाई जाती हैं, लेकिन मैंग्रोव ये वनस्पति है जो कि काफ़ी जीवट होती है। जिस पानी और जिस इन्वायरमेंट में ये पैदा होते हैं वहाँ कोई दूसरा पौधा सर्वाइव ही नहीं कर सकता है। इनकी जड़ें जो है वो पानी से बाहर निकलकर श्वसन करने में सहायक होती हैं और ये पौधे जरायुज होते हैं, बीजों को सीधे सीधे ज़मीन पर नहीं गिराते हैं, अगर सीधे ज़मीन पर गिराएंगे तो वो खारे पानी में नष्ट हो जाएंगे।
तो बीज जब थोड़े बड़े हो जाते हैं, मतलब उसमें से अंकुरण की प्रक्रिया पौधे के साथ ही संपन्न हो जाती है, तब जाकर वो अपनी जड़ों को नीचे पहुंचाते हैं। तो ये बड़े ही जटिल होते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह को देखते हैं। इसमें हेरोइन की मात्रा, ये हीरोइन नहीं है, हेरोइन है, ठीक है। तो हेरोइन की मात्रा सिर्फ बीस प्रतिशत होती है और अस्सी प्रतिशत अन्य पदार्थ होते हैं, जैसे कि चाक पाउडर, जिंक ऑक्साइड वगैरह वगैरह। बताइए, मतलब हेरोइन सिर्फ बीस प्रतिशत पाया जाता है, ये क्या चीज़ है? तो इसमें अगर आप देखें तो ब्राउन शुगर जो है ना, जो कि ज़्यादातर प्रयोगशालाओं में इस्तेमाल होती है, हालांकि नशीली ये भी होती है, लेकिन बीस प्रतिशत ही इसमें सिर्फ हेरोइन की मात्रा होती है। ये मिलावटी रूप होता है हेरोइन का, सस्ता होता है। प्रश्न संख्या सोलह को देखते हैं। इथोलॉजी की बात की जा रही है, इकोलॉजी नहीं है, इथोलॉजी है, ध्यान दीजिएगा, E T H O L O G Y. तो इथोलॉजी का संबंध किससे है बताइए? ये विशिष्ट संस्कृतियों का अध्ययन करने के लिए है, या फिर मानव सभी सहित सभी जंतुओं के व्यवहार का अध्ययन करने के लिए है, नैतिक नैतिक आचरण और कर्तव्य का मनोवैज्ञानिक अध्ययन करने के लिए है, या जीव जगत में होने वाले कार्य गुण और पद्धति को देखने के लिए है? बताइए। एथोलॉजी, इथोलॉजी का संबंध मानव सहित, मतलब मनुष्य भी उसमें इंक्लूड है, सभी जीवों के व्यवहार के अध्ययन हेतु किया जाता है। तो इसमें जितने भी जीव हैं उनका व्यवहार परखना है, उनके व्यवहार के बारे में जानना है, तो हम इथोलॉजी के बारे में पढ़ते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या सत्रह को देखते हैं। यहाँ पर कुछ जांचों के नाम दिया है, जैसे कि ईईजी है, और इसमें क्या होता है, ब्रेन की जांच होती है। ईसीजी जो है उससे हार्ट को चेक किया जाता है, और ईओजी जो होता है उससे आंख की जांच होती है, ऐसा दिया हुआ है। फास्फोरस थर्टी टू जो है ये ब्रेन ट्यूमर या किसी भी ट्यूमर की पहचान करने के लिए इस्तेमाल होता है। अब बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है? तो गलत ये फास्फोरस थर्टी टू का है, ये फास्फोरस का समस्थानिक है, लेकिन ये ट्यूमर के डिटेक्शन में काम नहीं आता है, बल्कि ये ब्लड कैंसर, कैंसर को जांचने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। और न सिर्फ जांचने बल्कि उसके उपचार में इस्तेमाल होता है मूल रूप से। तो इसे आपने देखा। आगे बढ़ते हैं, डी वाला ऑप्शन इसमें रॉन्ग था। प्रश्न संख्या अठारह आपसे पूछ रहा है कि कोशिका का सिद्धांत यानी सेल थ्योरी जो है उसको किसने प्रतिपादित किया था, मतलब उसे देने वाले व्यक्ति कौन थे? तो यहाँ पे श्लाइडेन, आल्टमैन, स्वान और कुसोरो, कुरोसोवा का नाम दिया हुआ है। बताएं इसमें से कौन सा होगा? प्रश्न संख्या अठारह, और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें ई होना चाहिए, क्योंकि इसमें से कोई भी नाम नहीं दिखाई दे रहा है। कोई भी नाम नहीं दिखाई दे रहा है का मतलब क्या है कि एक से ज़्यादा नाम हमें चुनना पड़ेगा, तो वो विकल्प नहीं है। असल में स्लाइडन और श्वान दोनों जने ने मिलकर इसे आविष्कृत किया था। कभी-कभी क्या होता है ना, कोई सिद्धांत आदमी अकेले देता है और कभी-कभी अपने असिस्टेंट की सहायता से देता है, दोनों का उसमें बराबर। तो इसमें स्लाइडन और श्वान दोनों को आप ले सकते हैं। तो ई को चुन लिया फिलहाल, एक से ज़्यादा। प्रश्न संख्या उन्नीस को देखते हैं, कौन सी सदिश राशि है? भाई ये वाला जरूर देख लीजिएगा, सदिश और अदिश पूछा जाएगा, इससे बहुत बार पूछा जाता है। तो दूरी, चाल, चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत धारा सदिश राशियों में दिशा की आवश्यकता अनिवार्य रूप से होती है परिमाण के साथ साथ, और अदिश में क्या होता है, सिर्फ परिमाण ही पर्याप्त होता है, दिशा की उसमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो अब बताएं सदिश इसमें से कौन सी है? तो उन्नीसवें का सी चुन लीजिए। देखिए इसमें मैग्नेटिक फील्ड जो है, चुंबकीय क्षेत्र, असल में ये सदिश राशि है। इसमें आपको जब आप चुंबकीय क्षेत्र का कहीं पे वर्णन कर रहे हो तो आपको दिशा बतानी पड़ेगी, तभी मालूम होगा कि असल में वो कैसे काम कर रहा है। बाकी जितनी भी राशियों को आप देख रहे हैं, दूरी, चाल और विद्युत धारा, ये सब क्या है, अदिश राशियां हैं।
प्रश्न संख्या बीस को देखिए। यहाँ पे कुछ मापक यंत्रों के नाम दिए जैसे हाइग्रोमीटर है जो कि हवा में आर्द्रता की माप करता है, मैनोमीटर जो है वो गैसों का दाब नापता है, और विंड वेन जो है ये असल में वायु की दिशा बताती है, और बोलोमीटर जो है ये ध्वनि की तीव्रता नापता है। तो बताइए इसमें गलत क्या है? ये जो दिया हुआ है ना सब कुछ, इसमें से आपको गलत की तलाश करनी है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा। डी वाले को देखें, बोलोमीटर ये सब थोड़े ही नापता है। बोलोमीटर तो तापमान में परिवर्तन की माप देता है जो कि ऊष्मीय या विद्युत चुंबकीय विकिरण मापने में काम आती है, तो इसमें ये गलत दिया हुआ है। इसके बाद प्रश्न संख्या इक्कीस को देखते हैं। चलती हुई ट्रेन या बस से उतरने वाले व्यक्ति को थोड़ी दूर तक उसी दिशा में दौड़ना पड़ता है, ये किस कारण से होता है बताइए? मतलब वो बस उसको छोड़कर चली जाती है तब भी वो कुछ दूर तक दौड़ते हुए आगे बढ़ जाता है, ये आपने महसूस भी किया होगा। तो ऐसा किस वजह से होता है? ये गति के पहले नियम की वजह से होता है या जड़त्व के नियम की वजह से होता है या गति का दूसरा तीसरा नियम इसमें काम करता है? बताइए। देखिए ये जो नियम है ना, ये आप ई वाला इसमें ऑप्शन चुन लें तो बेहतर होगा। वो इसलिए किया गया क्योंकि न्यूटन की गति का जो पहला नियम है उसी को तो हम जड़त्व का नियम कहते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया। और जड़त्व का सिद्धांत ये कहता है कि जो चीज़ जड़त्व की अवस्था में है तो वो उसी अवस्था में रहना चाहेगी, मतलब चल रही है तो चलायमान रहना चाहेगी, अगर स्थिर है तो वो स्थिर रहना चाहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल नहीं आरोपित किया जाए। तो वही नियम यहाँ काम करता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बाईस को देखते हैं। किसी ग्रह को सूर्य से मिलाने वाली रेखा समान समय में समान क्षेत्रफल तय करती है, अर्थात ग्रह की क्षेत्रफलीय चाल को नियत करती है, उसे निर्धारित करती है। तो बताएँ कि ये कौन से नियम की परिभाषा है, यानी नियम आपको बता दिया गया लेकिन नियम है कौन सा ये आपको पहचानना पड़ेगा। तो बताइए केपलर का पहला, दूसरा, तीसरा कौन सा नियम है या फिर न्यूटन का नियम है गुरुत्वाकर्षण वाला? तो ये देखकर मालूम हो रहा है कि ये गुरुत्वाकर्षण का नियम तो नहीं है, वो सिद्धांत इससे कहीं ज़्यादा भिन्न है। तो ये केपलर का ही सिद्धांत है, लेकिन केपलर के जो ग्रहों की गति से संबंधित नियम थे उसमें से ये कौन सा है? तो देखें यहाँ पे ये क्षेत्रफल की बात कर रहा है और क्षेत्रफल से संबंधित केपलर का कौन सा नियम है? दूसरा वाला। दूसरा नियम ये कहता है, सेकेंड लॉ जो केपलर का है वो इस बात की व्याख्या करता है। तो हम बी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। प्रश्न संख्या तेईस को देखते हैं। सरल आवर्त गति की विशेषता दे रखी है, बताइए कि गलत क्या है। तो जो इसका चरम बिंदु होता है, यानी इसे आप अंग्रेजी में देख लीजिए पहले, acceleration is maximum at extreme point. जो चरम बिंदु यानी एक्सट्रीम पॉइंट होता है वहाँ पे एसिलरेशन सबसे ज़्यादा होता है। और velocity is maximum at extreme point, velocity भी वहाँ पे मैक्सिमम होती है, वेग भी वहाँ पे अधिकतम होता है। Acceleration is zero at the mean point, जो माध्य स्थिति यानी मीन पॉइंट होता है वहाँ पे एसिलरेशन यानी त्वरण क्या है, जीरो हो जाता है। और kinetic energy is maximum at the mean point, जो मीन पॉइंट है वहाँ पे काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होती है। अब बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। त्वरण, वेग और गतिज ऊर्जा की बात की जा रही है और तीनों एक दूसरे से ताल्लुक रखते हैं, आप जानते हैं। और इसमें अगर आप देखें तो बी वाला ऑप्शन जो है ना वो गलत है, जो सही नहीं है उसी की तलाश करनी है। बी वाले को हमने देखा चरम बिंदु जो होता है ना, मतलब एक्सट्रीम पॉइंट, वहाँ पे वेग शून्य होता है। ये एक्सट्रीम पॉइंट पे जाके वेलोसिटी जो है ना वो जीरो हो जाती है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अगले को देखते हैं जो कि है चौबीसवां, यंग प्रत्यास्थता गुणांक की बात हो रही है, यानी यंग्स इलास्टिसिटी कॉफिशिएंट की बात की जा रही है। तो बताएँ कि यंग प्रत्यास्थता गुणांक कौन से पदार्थ का सबसे ज़्यादा होता है, मतलब कौन सा पदार्थ सबसे ज़्यादा कठोर है।
तो अब इसमें अगर आप देखें तो डी वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा, टंगस्टन का होता है सबसे ज़्यादा। एल्यूमिनियम ये अगर बढ़ते क्रम में अगर आप देखें तो एल्यूमिनियम जो है वो सबसे पहले रखेंगे, उसके बाद दांत का इनेमल जो होता है, दांत के ऊपर की जो सफ़ेद परत होती है वो रखी जाएगी, फिर पीतल है, फिर टाइटेनियम है और उससे भी ज़्यादा होता है स्टील का, फिर टंगस्टन का और सबसे ज़्यादा होता है ग्राफीन का। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पच्चीस को देखते हैं। तो रोमर पैमाने पर जल का हिमांक जो है वो ज़ीरो डिग्री होता है और इस पैमाने के हिसाब से भाप बिंदु कितना होगा, ये जो डिग्री आर करके दिया हुआ है ना, आप डिग्री सेल्सियस देखते हैं वैसे ही ये रोमर है, रोमर पैमाने का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो आर फॉर रोमर। अब बताइए इसमें से कौन सा आंकड़ा लेंगे, तो सी वाला चुन लीजिए, अस्सी वाला होगा इसमें, ठीक है, ये तो रटना पड़ेगा आपको। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छब्बीस को देखते हैं। मोबाइल फोन तथा वाईफाई में कौन सी तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है, जरा बताएँ। ये visible lights wave, light waves होती हैं, या इंफ्रारेड वेव्स होती हैं, या माइक्रोवेव होती हैं, या रेडियो वेव होती है, इसमें से कौन सा होता है? तो प्रश्न संख्या 26 को आप देखें तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, ये माइक्रोवेव होती हैं, ठीक है। माइक्रोवेव यानी सूक्ष्म तरंगों का इस्तेमाल ये मोबाइल फोन और वाईफाई दोनों में किया जाता है। प्रश्न संख्या 27 को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तो 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की चाल के संबंध में यहाँ पर बात की जा रही है। ये ध्यान दीजिएगा कि टेम्परेचर जो है वो 25 डिग्री सेल्सियस है। तो एल्यूमिनियम में यानी धातु एक है, उसमें ध्वनि की चाल है 6420, अब ये आपको रटा हुआ होना चाहिए। स्टील में ध्वनि की चाल होती है 5960 मीटर प्रति सेकंड, सब कुछ है। लोहे में ध्वनि की चाल होती है 5950 और पीतल में ध्वनि की चाल होती है 5900 मीटर प्रति सेकंड। अब बताइए गलत कौन सा है? ये 25 डिग्री सेल्सियस तापमान पर बताया जा रहा है, तो डी वाला ऑप्शन गलत है। इसमें पीतल का जो दे रखा है यानी sound in brass, speed of sound in brass, तो ये वाली कितनी होती है? ये असल में 4700 होती है, लोहे और स्टील जितनी थोड़ी ही होगी। तो यहाँ पर जो 4700 वाला आंकड़ा है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। तो इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 28 को देखते हैं। और 28वें क्वेश्चन में देखें तो बैंगनी रंग के प्रकाश स्पेक्ट्रम का तरंगदैर्घ्य कितना होता है, मतलब ये जो बैंगनी रंग का प्रकाश होता है इसकी वेवलेंथ कितनी होती है, नैनोमीटर में आपको बतानी है। तो यहाँ रेंज दी हुई है, उसका परास दिया हुआ है, देखकर बताएँ। देखिए इसका जो सही जवाब है वो इसमें ऊपर ही दिया हुआ है, ए वाले को हम चुनेंगे 380 से लेकर 450, ये क्या है, नैनोमीटर में है वेवलेंथ। प्रश्न संख्या 29 को देखते हैं। उभयावतल लेंस जो होता है यानी दोनों तरफ अवतल, तो इसमें दो पृष्ठ होते हैं, यह दोनों पृष्ठ कैसे होते हैं? तो जो प्रश्न है उसी में उत्तर छिपा हुआ है। उभयावतल, उभय मतलब दोनों और अवतल मतलब आप जानते ही हैं। तो अब बताइए कि इसमें कैसा पृष्ठ इसका होता है। तो इसमें स्पष्ट बात है कि दोनों पृष्ठ जो है वो अवतल होते हैं, यानी दोनों ओर से ये धंसा हुआ होता है। तो हम किसको चुनेंगे इसमें से, जो बी वाला विकल्प है उसको चुन लेंगे, both the surface are concave. प्रश्न संख्या 30 को देखते हैं, कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो वास्तविक सूर्योदय से पहले सूर्य का दिखाई देना ये प्रकाश के अपवर्तन की घटना को दिखाता है, और आसमान और समुद्र का जो नीला रंग हम देखते हैं वो प्रकीर्णन को दिखाता है। साबुन के बुलबुले का रंग बिरंगा दिखना पूर्ण आंतरिक परावर्तन को दिखाता है, और मरीचिका जो है वो असल में वो भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से ही होता है। तो अब बताएँ गलत कौन सा है इसमें से। इसमें जो आप देख रहे हैं ना डी वाला ऑप्शन, माफ कीजिएगा, इसका जो सी वाला ऑप्शन है, ये वाला, ठीक है, सी वाले ऑप्शन को देखिए। असल में जो साबुन के बुलबुले का रंग बिरंगा फिल्म की तरह से दिखाई देता है ना, वो व्यतिकरण की वजह से होता है, यानी उसमें इंटरफेरेंस का काम होता है। ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना के लिए जिम्मेदार नहीं है, तो इसे हमने देखा। सी वाले ऑप्शन को हम बाहर कर देंगे, बाकी सब सही है। इसके बाद इकतीसवें प्रश्न को देखते हैं। लगभग किस तापमान पर किसी वस्तु का रंग हल्का लाल हो जाता है और किस तापमान पे ये चेरी चेरी के रंग का लाल हो जाता है, मतलब चेरी का आपने एकदम पकी हुई चेरी का रंग देखा है, सुर्ख लाल, तो वैसा हो जाता है। गर्म करने पर एक सीमा के बाद, मतलब तापमान की एक सीमा के बाद चीज़ें जो है वो लाल हो जाती हैं। तो अब बताइए कौन से तापमान की सीमा है? थर्टी वन और करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? डी वाला हो जाएगा। ये 525 डिग्री सेल्सियस और 900 डिग्री सेल्सियस का तापमान होता है, मतलब इतने पर हल्का लाल होगा और इतने पर एकदम से गाढ़ा लाल दिखाई देगा। और इसके बाद चलते हैं बत्तीसवें प्रश्न की ओर। बेंजोइक एसिड, अब केमिस्ट्री में हम लोग एंटर कर रहे हैं, तो बेंजोइक एसिड निम्नलिखित में से किसमें नहीं पाया जाता है? घास में नहीं पाया जाता है, शोरा में नहीं पाया जाता है, पत्ते में नहीं पाया जाता है, या फिर यूरिन में नहीं पाया जाता है? तो बताइए। और थर्टी टू का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें हो जाएगा बी वाला। शोरा में ये नहीं पाया जाता है, शोरा में नाइट्रिक एसिड पाया जाता है। शोरा जो रासायनिक पदार्थ है उसमें साल्ट पीटर, ये आप देख रहे हैं ना, इसमें नाइट्रिक एसिड पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तैंतीस को देखते हैं। Select the correct option among the following. इसमें एसिड और नेचुरल सोर्स दिया हुआ है। तो एसिटिक एसिड जो है वो दूध के अंदर होता है, सल्फ्यूरिक एसिड कसीस के तेल में होता है यानी ऑयल ऑफ विट्रॉल, और ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है सिरके में, जबकि लैक्टिक एसिड टमाटर में होता है। तो बताएं सही कौन सा है? सही इसका सिर्फ बी वाला है, जो सल्फ्यूरिक एसिड दिया हुआ है ना कसीस के तेल में होता है, वो ठीक दिया है ये, और बाकी जितने हैं गलत दिए हैं। एसिटिक एसिड सिरके में होता है, सल्फ्यूरिक एसिड को आपने देख ही लिया। ऑक्जेलिक जो है वो टमाटर में होता है, हालांकि अन्य कई सारी चीज़ों में होता है लेकिन टमाटर में पाया जाता है। बाकी लैक्टिक एसिड दूध के अंदर होता है। प्रश्न संख्या चौंतीस को देखते हैं। यहाँ पर पीएच वैल्यू के आधार पर गलत विकल्प का आपको चयन करना है। तो लार जो है वो अम्लीय प्रकृति की होती है। पीएच स्केल में आप देखते हैं ना, सात से अगर कम जो पीएच मान है वो पाया जाता है तो अम्लीय प्रवृत्ति होती है, और सात से ज़्यादा होता है तो क्षारीय होती है, सात के बराबर होता है तो लवण होता है, या फिर एक न्यूट्रल उसमें उदासीनता पाई जाती है। कुल मिलाकर बात यह है कि सात से कम वालों को हमें देखना है। तो लार का जो पीएच मान है वो सात से इतना कम होता है कि अम्लीय प्रवृत्ति का होता है। दूध भी अम्लीय प्रवृत्ति का होता है। वायु में उपस्थित जो पानी की भाप होती है उसकी भी प्रकृति जो है वो एसिडिक होती है यानी अम्लीय होती है, और टमाटर भी उसी प्रवृत्ति का होता है। तो बताएं कि इसमें से गलत कौन सा है, पीएच वैल्यू किसकी हमने गलत आंक ली है। तो करेक्ट आंसर इसका थर्टी फोर को आप देख रहे हैं, इसमें ए वाला हो जाएगा, ये गलत है। जो सलाइवा यानी लार होती है उसका पीएच मान कितना होता है, सात दशमलव दो, यानी हल्की सी क्षारीय प्रकृति उसमें पाई जाती है, हल्की सी क्षारीय। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अगले को देखते हैं जो कि है पैंतीसवां। नीचे दिए गए चार पदार्थों में से पीएच मान के आधार पर सबसे ज़्यादा अम्लीय पदार्थ का चयन आपको करना है। तो नींबू का रस दिया है, सिरका दिया है, बियर है और वाइन है। अब इसमें से आप देखकर बताएं तो थर्टी फाइव करेक्ट आंसर इसका ए हो जाएगा। नींबू के रस में जो है सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा अम्लीयता पाई जाती है इन सब की तुलना में, ठीक है। इसके नींबू के रस का जो पीएच मान होता है वो दो दशमलव चार होता है, बाकी सबका ज़्यादा है इससे। तो जितना कम होता जाएगा ना, मतलब सात से जितना कम होता जाएगा, अम्लीयता उतनी ही प्रबल होती जाएगी। बाकी सिरके का लगभग तीन होता है, वाइन का तीन दशमलव दो होता है, बियर का और ज़्यादा होता है। इसके बाद प्रश्न संख्या छत्तीस को देखते हैं। नीचे दिए गए जो चार मान हैं, चार पदार्थ हैं असल में, उसमें पीएच मान के आधार पर सबसे ज़्यादा क्षारीय पदार्थ का चयन कीजिए। तो लार है, खाने का सोडा है, मानव रक्त है और अंडा है। अब बताइए इसमें से सबसे ज़्यादा क्षारीय प्रवृत्ति किसकी है? तो अल्कलाइन सबस्टेंस के तौर पे अगर देखें तो इसमें थर्टी सिक्स करेक्ट आंसर इसका बी होना चाहिए। खाने का सोडा, इसकी जो प्रवृत्ति है वो सबसे ज़्यादा क्षारीय होती है इन सब की तुलना में। लार का पीएच मान होता है सात दशमलव दो, मानव रक्त का सात दशमलव चार होता है, लेकिन खाने के सोडे का कितना होता है? ये आठ दशमलव चार होता है। अंडे का भी इससे कम होता है। इसके बाद थर्टी सेवन को देखते हैं। कौन सा ऐसा इंडिकेटर है जिसको कि अम्लीय विलयन में मिलाने पर उसका रंग पीला हो जाता है? ये मेथिल ऑरेंज है, मेथिल रेड है, लिटमस पेपर है या फिर फिनॉल है। इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, जरा देखकर बताइए। अब इसमें अगर ध्यान से देखा जाए तो डी वाला ऑप्शन ठीक ठीक दिखाई देता है। ये फिनॉल रेड जो है, मतलब अम्लीय विलयन में रंग अगर देखें तो मेथिल ऑरेंज जो है वो लाल रंग का हो जाता है, मेथिल रेड जो है वो रेड है ही है तो लाल रंग का, बाकी लिटमस जो है वो भी लाल रंग का, लेकिन फिनॉल रेड जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला रेड पीला हो जाता है। मतलब अम्ल के संपर्क में आने पर अम्लीय विलयन में जो इसका रंग होता है वो क्या होता है, पीला होता है। इसके बाद प्रश्न संख्या अड़तीस को देखते हैं। कौन सा ऐसा इंडिकेटर होता है जो कि अम्लीय विलयन में मिलाने पर या अम्लीय विलयन उसके संपर्क में आता है तो वो गुलाबी रंग का हो जाता है और हम पहचान जाते हैं कि ये जो विलयन है ये कैसा है, ये अम्लीय है। तो ये फिनॉल फिनॉल फ्लेथिन होता है या फिर मेथिल ऑरेंज होता है, मेथिल रेड होता है या लिटमस होता है, बताइए इसमें से कौन सा होगा। थर्टी एट को आप देख रहे हैं और इसमें अगर आप देखें तो जो फिनॉल फ्लेथिन है वो गुलाबी रंग का हो जाता है, ठीक। बाकी जितने हैं उनका रंग अलग अलग है, जैसे मेथिल ऑरेंज पीले रंग का होता है, मेथिल रेड जो है वो भी पीला, लिटमस नीला हो जाता है और फिनॉल रेड जो है वो लाल हो जाता है। तो ये सारा है। तो इसमें से हम चुनेंगे किसको, जो ए वाला ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या उनतालीस को देखिए। निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। इसमें धातुओं की जो प्रगतिशीलता है, प्रक्रियाशीलता है असल में, ये प्रतिक्रियाशीलता का मतलब यहाँ पे रिएक्टिविटी से होता है कि वो रिएक्ट कैसे करती है। तो उसका घटता क्रम दिया है, यानी सबसे ज़्यादा जो प्रतिक्रियाशील धातु है उसको शुरुआत में दिया है और सबसे कम वाली को बाद में दिया है। तो एल्यूमिनियम सबसे ज़्यादा होता है, उसके बाद सोडियम, फिर मैग्नीशियम, वैसे ही सोडियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम ऐसे करके दिया हुआ है। तो थर्टी नाइन और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा, सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, ये वाला जो ऑप्शन है ये इसमें परफेक्ट है, ठीक। मतलब सोडियम, कैल्शियम, माफ़ कीजिएगा, पोटेशियम, कैल्शियम, ये दोनों सोडियम से भी ज़्यादा प्रतिक्रियाशील होते हैं। बाकी उसके बाद सोडियम होता है, फिर मैग्नीशियम, फिर सबसे लास्ट में एल्यूमिनियम होता है। तो डी वाले विकल्प को चुनकर चालीसवें प्रश्न को देखते हैं, जिसमें कहा गया कि नीचे दी गई जो धातुएं हैं उनमें से प्रक्रिया प्रतिक्रियाशीलता के आधार पे, यानी क्रियाशीलता के आधार पे सबसे ज़्यादा जो क्रियाशील प्रतिक्रियाशील धातु है यानी रिएक्टिव मेटल है उसका चयन आपको करना है। और नीचे दी गई जो धातु है उसमें प्रतिक्रियाशीलता के आधार पे सबसे कम प्रतिक्रियाशील धातु का चयन करना है। अब बताइए कि इसमें सबसे ज़्यादा वाली कौन सी है और सबसे कम वाली कौन सी है, इसीलिए पेयर में दिया हुआ है। कुल मिलाकर चालीसवां जो आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर इसमें बी हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि जो घटता हुआ क्रम होता है उसमें सबसे ज़्यादा प्रतिक्रियाशीलता होती है मैग्नीज की और सबसे कम होती है आयरन की।
तो मैग्नीज और आयरन वाला जो ऑप्शन है वो इसमें बी है, बाकी सब इसके बीच में आते हैं। प्रश्न संख्या इकतालीस को देखते हैं। निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। पदार्थ जो रंग उत्पन्न करते हैं, जैसे कि जिंक ऑक्साइड जो है वो लाल रंग उत्पन्न करता है, मेथिल ब्लू जो है वो सफ़ेद रंग और यूरेनियम पीले रंग का, जबकि इओसिन जो है वो नीले रंग का। अब बताइए कि इसमें सही कौन सा है। इकतालीसवां आप देख रहे हैं, इसका जो सी वाला ऑप्शन है वो ठीक दिखाई देता है, ये पीला केक कहा ही जाता है यूरेनियम को, रेडियो एक्टिव पदार्थ है। बाकी जितने हैं उनका गड़बड़ दिया है, जैसे कि जिंक ऑक्साइड जो है वो सफ़ेद रंग उत्पन्न करता है, मेथिल ब्लू जो है वो नीला रंग उत्पन्न करता है और इओसिन जो है वो लाल रंग पैदा करता है। बयालीसवें क्वेश्चन को देखते हैं। क्यूप्रस ऑक्साइड जब कांच के साथ मिलाया जाता है तो कांच को ये किस रंग में रंग देता है, जरा बताइए। लाल रंग, पीला रंग, गुलाबी कि नीला? और ये जो बयालीसवां प्रश्न है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, ये लाल रंग का उसे पूरा कर देता है, मतलब कांच को लाल रंग से रंगने में काम आता है। तिरालीसवें प्रश्न को देखते हैं। फेरस ऑक्साइड जब कांच, कांच के साथ मिलाया जाता है तो कांच किस रंग का हो जाता है, और फेरिक ऑक्साइड जब कांच में मिलाया जाता है तो कांच का रंग यानी ग्लास का जो कलर है वो कैसा हो जाता है, ये आपको बताना है। तो फेरस ऑक्साइड और फेरिक ऑक्साइड ये दो चीज़ें मिलाई जा रही हैं। तो इसमें ध्यान से देखिएगा, कांच का रंग दिया हुआ है, जैसे क्यूप्रस ऑक्साइड आप मिलाएंगे ना तो लाल रंग का होगा और फेरस ऑक्साइड मिलाएंगे तो हरा हो जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, फेरस ऑक्साइड अगर मिलाएंगे तो हरा हो जाएगा और फेरिक ऑक्साइड मिलाएंगे तो भूरा हो जाएगा, ब्राउन कलर आ जाएगा। तो उस आधार पर अगर आप देखें तो इसका जो डी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद चौवालीसवें प्रश्न को देखते हैं। Which of the following is not used in making of the flint glass. तो फ्लिंट ग्लास को बनाने में कौन सा पदार्थ इस्तेमाल नहीं होता है? कई सारी चीज़ों को मिलाकर ग्लास का निर्माण होता है। अब इसमें आप बताइए, तो देखिए चौवालीसवां प्रश्न जो है इसका करेक्ट आंसर होगा सी वाला, बेरियम का इस्तेमाल नहीं होता है, बाकी लेड सिलिकेट बेसिक मटेरियल होता है, सोडियम पोटेशियम भी मिलाते हैं। तो सी वाले ऑप्शन को बाहर कर देंगे जो कि इसमें नहीं मिलाया जाता है। इसके बाद पैंतालीसवें प्रश्न को देखते हैं। इसमें कहा गया कि नीचे जो चार पदार्थ दिए गए हैं उसमें से सीमेंट बनाने में निम्नलिखित में से किस पदार्थ का सबसे ज़्यादा अमाउंट इस्तेमाल किया जाता है, मतलब प्रतिशतवार वो सबसे ज़्यादा इसमें इस्तेमाल होता है। तो सिलिका सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, मैग्नीशिया यूज़ किया जाता है, एलुमिना यूज़ करते हैं या फेरिक ऑक्साइड। तो इसमें से आप ए वाले को ही चुनेंगे, ये सिंपल था। इसमें आप आराम से अगर ध्यान से ये देखते कि सीमेंट बनाने में कौन कौन से घटक इस्तेमाल होते हैं तो आप सिलिका को चुन सकते थे। वैसे कैल्शियम ऑक्साइड जो है वो बासठ प्रतिशत होता है, वो सबसे ज़्यादा होता है। उसके बाद नंबर आता है सिलिका का करीब बाईस परसेंट, मैग्नीशिया होता है ढाई परसेंट, एल्यूमिना जो है वो साढ़े सात के आसपास होता है और फेरिक ऑक्साइड जो है वो और कम ढाई वो भी होता है। तो थोड़ी थोड़ी मात्रा में ये सब मिलाए जाते हैं। बड़े पैमाने पर इसमें कैल्शियम ऑक्साइड मिलाते हैं और सिलिका मिलाते हैं। तो ए वाला ऑप्शन हमने सेलेक्ट किया। छियालीसवें क्वेश्चन को देखते हैं। गलत विकल्प का आपको चयन करना है। पेंट को रंग देने वाले पदार्थ हैं, जैसे कि लेड क्रोमेट से पीला रंग आता है, क्षारीय लेड सल्फेट जो है मतलब अल्कलाइन लेड सल्फेट जो है वो ब्लू कलर देता है, लिथोपोन जो है वो व्हाइट कलर देता है और क्रोम रेड जो है वो लाल रंग देता है। तो अब बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। पेंट किस रंग का होगा उसके लिए पदार्थ मिलाया जाता है, गलत इसमें से बी वाला है। ठीक, ये जो क्षारीय लेड सल्फेट है ना ये सफ़ेद रंग देता है ना कि नीला, और यही गलत दे रखा है तो हम बी वाले ऑप्शन को इसमें से बाहर कर देते हैं। प्रश्न संख्या सैंतालीस को देखते हैं। केंद्रक के कौन से भाग में, ऊपरी भाग में, बीच वाले में कि नीचे वाले भाग में, किस भाग में जंतु कोशिका पाई जाती है और जंतु कोशिका लवक में पाई जाती है कि नहीं, हाँ या नहीं में आपको जवाब देना है। बताइए, ये दो चीज़ें एक साथ पूछी जा रही।
तो 47 जो है ना, इसका राइट आंसर आप बी को चुन लीजिए पहले। बी का मतलब यह है कि ये सेंट्रल पार्ट में पाई जाती है, केंद्रक का जो मध्य भाग होता है उसमें पाई जाती है। और प्लास्टिड में जो जंतु कोशिकाएं हैं वो नहीं पाई जाती हैं। तो इसमें से हम, हमने किसको चुना, बी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट किया है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न संख्या 48 को देखिए, कोशिकांग दिया है और जंतु कोशिका का नाम दिया है। तो अब इसमें देखिए कोशिका भित्ति यानी सेल वॉल जो है वो अनुपस्थित होती है जंतु कोशिका में। तारक काय यानी जो सेंट्रोसोम होता है वो उपस्थित होता है, और इसके अलावा ग्लाई ऑक्सीसोम जो होता है वो भी उपस्थित होता है, लाइसोसोम भी उपस्थित होता है। सिर्फ क्या अनुपस्थित होता है, कोशिका भित्ति यानी सेल वॉल नहीं पाई जाती है। ये बात की जा रही है जंतु कोशिका की, पादप कोशिका की नहीं, दोनों में अंतर आपको मालूम होना चाहिए। बताइए गलत कौन सा है। तो प्रश्न संख्या 48 को आप देख रहे हैं, इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी होगा। ग्लाई ऑक्सीसोम जो है वो अनुपस्थित होता है, वो नहीं पाया जाता है, जबकि इसमें लिखा है कि उपस्थित होता है, तो सी वाले ऑप्शन को हम बाहर कर लेते हैं। सेल वॉल इनमें नहीं पाई जाती है, जबकि जो पादप कोशिका होती है उसमें कोशिका भित्ति होती है और वो दृढ़ होती है। इसके बाद उनचासवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से किस कोशिकांग में पादप कोशिका नहीं पाई जाती है? कोशिका भित्ति में नहीं पाई जाती है, तारक काय में नहीं पाई जाती है, लवक में नहीं पाई जाती है, ग्लाई ऑक्सीसोम में नहीं पाई जाती है। तो आपने अभी अभी पढ़ा है और उसी आधार पर आपको उत्तर देना है। इसमें जहां नहीं पाई जाती है वो आपको बताना है। तो आप जानते हैं कि जो इसका बी वाला ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा, सेंट्रोसोम की हम बात कर रहे हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पचास को देखते हैं। चावल के गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है और आलू में कितनी होती है वो भी बताइए। तो अब इसमें छब्बीस अड़तालीस ऐसे पेयर दिया हुआ है, आप बताएं इसमें से कौन सा होगा। और इसका जो सही जवाब है उसमें बी हो जाएगा। चौबीस होते हैं चावल के अंदर और अड़तालीस होते हैं आलू के अंदर, ठीक है। तो इसमें से हम चुनेंगे किसको, बी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इक्यावन को देखते हैं। कोबाल्ट का घटक है, अब कोबाल्ट का घटक कौन सा विटामिन है या कौन सा पदार्थ है वो आपको बताना है, और कोबाल्ट की कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है ये भी आपको बताना है। इक्यावन को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें डी हो जाएगा। विटामिन बी ट्वेल्व जो है ये पाया जाता है कोबाल्ट में। और इसके अलावा आप देख रहे हैं जो प्रणाशी रक्तअल्पता होती है, ये एक तरह का एनीमिया का घातक स्वरूप है जो कि आसानी से दूर नहीं किया जा सकता है, तो ये कोबाल्ट की कमी की वजह से हो जाता है। हालांकि ये अनुवांशिक नहीं है, ये कमी से होने वाला रोग है। तो डी वाले ऑप्शन को चुना है। इसके बाद बावनवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। एक ग्राम वसा से कितने किलो कैलोरी ऊर्जा जो है ये निकलती है, कितने किलो कैलोरी ऊर्जा विमुक्त होती है, और कितने डिग्री सेल्सियस तापमान पे वसा को लिपिड कहा जाता है, मतलब वो लिपिड अवस्था में परिवर्तित हो जाती है। तो आप बताएं इसमें से कौन सा पेयर सही होगा। 52 को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा। 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा लगभग निकलती है कैलकुलेशन से इतना। और 20 डिग्री सेल्सियस तापमान पे जो वसा होती है उसको लिपिड की अवस्था में कहा जाता है, तो बी वाला ऑप्शन जो है इसमें परफेक्ट है। इसके बाद प्रश्न संख्या तिरपन को आप देखें, पेलाग्रा नाम का एक रोग है जो कि एक विटामिन की वजह से होता है, और इस विटामिन का रासायनिक नाम क्या है ये आपको बताना है। जबकि डर्मेटाइटिस रोग जो है वो भी विटामिन जन्य ही है, मतलब उसी की कमी या अधिकता से होता है। हाँ, जो विटामिन है उनकी अधिकता से भी रोग हो सकते हैं और कमी से भी हो सकते हैं। फिलहाल तो एक विटामिन की कमी के कारण होता है और इस विटामिन का रासायनिक नाम क्या है, इसको आपको बताना है। यानी दो तरह की बीमारियों के नाम दिए हैं और उनसे संबंधित विटामिनों के नाम आपको बताने हैं। तो पेलाग्रा और डर्मेटाइटिस, प्रश्न संख्या तिरपन और करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए? इसमें बी वाला होना चाहिए, नियासिन और पायरिडॉक्सिन की बात की जा रही है। अब आपको जो सामान्य प्रचलित नाम है उसके साथ साथ रासायनिक नाम अनिवार्य रूप से मालूम होना चाहिए। देखिए विटामिन बी थ्री जो है इसको, इसकी कमी से पेलाग्रा हो जाता है, इसको कहते हैं नियासिन, और विटामिन बी सिक्स जो है इसको कहते हैं पायरिडॉक्सिन और इसकी कमी से डर्मेटाइटिस हो जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौवन को देखते हैं। तो विभाज्योतक जो होता है इसमें हरिमाहीनता ये किसकी कमी के कारण होती है? मतलब इसमें कई सारे पदार्थों की कमी होती है, तो नाइट्रेट सल्फेट की कमी तो होती है, उसके अलावा एक और कोई चीज़ है जो कि कम पड़ जाती है तो ये हरिमाहीनता पाई जाती है। अब बताइए कि ये जो डिफिशियंसी है ये किस वजह से होती है? मैग्नीशियम की कमी से होती है, पोटेशियम की, या कैल्शियम या सोडियम? तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? 54 को आप देख रहे हैं, सी वाला ऑप्शन इसका परफेक्ट होगा। कैल्शियम की कमी से होती है, कैल्शियम नाइट्रेट और सल्फेट, तो हम सी वाले ऑप्शन को इसमें से बाहर कर लेते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पचपन को देख लीजिए। इसमें कहा जा रहा है कि किस चीज़ की कमी से पौधों में फल बनाने की प्रक्रिया जो है वो बाधित हो जाती है और किस चीज़ की कमी से इनकी ग्रोथ रुक जाती है। तो दोनों जो पदार्थ हैं उनके नाम आपको बताने हैं और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें बी होगा। मॉलिब्डेनम की कमी जब हो जाती है तो फल बनने की प्रक्रिया जो है वो अवरुद्ध हो जाती है, और अगर क्लोरीन की कमी होती है तो उससे पौधों की वृद्धि रुक जाती है। ये बी वाला ऑप्शन जो है ये परफेक्ट है। इसके बाद प्रश्न संख्या छप्पन को देखते हैं। पचपन के बाद है छप्पन, और छप्पन में ये कहा जा रहा है कि कौन से तत्व की कमी के कारण पौधों में ऊतक क्षय होने लगता है, यानी उनके जो टिश्यू हैं वो बर्बाद होने लगते हैं, और किस तत्व की कमी के कारण पौधों में जो पुरानी पत्तियां हैं उनमें हरिमाहीनता यानी उनकी हरीतिमा गायब हो जाती है, ऐसा वाला रोग होता है, पत्तियां निर्जीव सी दिखाई देती हैं। तो बताएं दोनों तत्वों का यहाँ पेयर दे रखा है ए बी सी डी, इसमें से आपको देखकर आंसर देना है। और 56 का जो राइट आंसर है वो इसमें डी होना चाहिए। असल में कॉपर की कमी के कारण पौधों में ऊतक क्षय होता है, डी वाले ऑप्शन को आप सेलेक्ट करें। और जिंक की कमी, जिंक की जब पौधों में कमी हो जाती है तो उसकी वजह से जो पुरानी पत्तियां हैं वो निर्जीव सी दिखाई देती हैं। प्रश्न संख्या सत्तावन को देखते हैं। यहाँ पे टिप, टिप्टोफेन का, ट्रिप्टोफेन असल में है, तो ट्रिप्टोफेन का जो संश्लेषण है वो किसके द्वारा यानी किस तत्व के द्वारा किया जाता है आपको बताना है। वो ब्लैंक स्पेस आपको भरना होगा। और एंजाइमों का ऑक्सीकरण किस वजह से यानी किस तत्व की वजह से होता है ये भी बताना है। ये दो चीज़ें आपको इसमें एक्सप्लेन करनी है। फिफ्टी सेवन और क्वेश्चन नंबर 57 का जो राइट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। ठीक है, जिंक और कॉपर वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे। देखिए जो ट्रिप्टोफेन है इसका संश्लेषण जिंक के द्वारा किया जाता है, इसमें जो पदार्थ इस्तेमाल होता है वो जिंक है, और एंजाइमों के ऑक्सीकरण के लिए कॉपर उत्तरदायी होता है। प्रश्न संख्या अट्ठावन को देखते हैं। Select the incorrect option among the following. तो करोटी जो है इसमें अस्थियों की संख्या होती है उनतीस, कशेरुक में होती है अस्थियों की संख्या यानी हड्डियों की संख्या छब्बीस। ठीक, इसके अलावा आप देख रहे हैं कि जो पसलियाँ होती है उसमें चौबीस होती है, उरोस्थि जो होती है उसके अंदर सिर्फ दो अस्थियाँ पाई जाती हैं। तो इसमें से गलत कौन सा है?
इसमें से डी वाला ऑप्शन गलत है। उरोस्थि जो होती है उसमें केवल एक अस्थि होती है, ठीक। तो डी वाले ऑप्शन को हम बाहर कर लेते हैं जो कि गलत दिया, यहाँ दो नहीं बल्कि एक होना चाहिए था। प्रश्न संख्या उनसठ को देखते हैं। एक वयस्क मानव चौबीस घंटे में एक लीटर से एक से कितने लीटर तक मूत्र निष्कासित करता है और सामान्य अवस्था में जो मूत्र का पीएच है वो किसके बीच में होना चाहिए, मतलब ये किस प्रवृत्ति का होता है, ये पूछा जा रहा है आपसे। तो बताएं इसमें कितना इसका जो आंकड़ा है वो सही होगा। और प्रश्न संख्या उनसठ जो है इसका करेक्ट आंसर इसमें सी हो जाएगा। सी वाले ऑप्शन को आप चुन लीजिए, एक दशमलव आठ लीटर और पाँच से लेकर आठ के बीच में पीएच मान होता है। इसके बाद प्रश्न संख्या साठ को देखते हैं। निम्नलिखित में से किन रोगों की रोकथाम के लिए डीपीटी नाम का जो टीका है वो इस्तेमाल किया जाता है? तो डिप्थीरिया, टिटनेस, काली खांसी, हीमोफिलस। अब ये जो साठवां क्वेश्चन है इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? डिप्थीरिया, टिटनेस और काली खांसी, जिसे कि पर्टुसिस कहा जाता है, तो उसी के आधार पर डीपीटी इसका नाम रखा गया, ठीक। तो इसमें से हम चुनेंगे किसको? बी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, ये बी वाला ऑप्शन है। और इसमें आप चौथी बीमारी को देख रहे हैं हीमोफिलस, तो उसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। प्रचलित तौर पे हम तीन ही को जानते हैं, चौथे को भी उसमें अटैच कर देंगे, तो इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद सिक्सटी वन को देखते हैं। कहा जा रहा है कि ऊर्जा परिवर्तन और उसकी युक्ति दे रखा है, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन, उसकी डिवाइस क्या है, बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। तो यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम डायनेमो करता है और इलेक्ट्रिक एनर्जी से मैकेनिकल एनर्जी में ट्रांसफर करता है इलेक्ट्रिक मोटर। केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलने का काम बैटरी करती है और लाइट बल्ब जो है ये आ, मतलब लाइट को इलेक्ट्रिसिटी असल में इसमें आ, ये उल्टा दे रखा है, तो विद्युत ऊर्जा से प्रकाश बनाने का काम, ठीक है, प्रकाश के साथ साथ ऊष्मीय ऊर्जा भी निकलती है, तो ये काम बल्ब करता है। दो तरह की उसमें युक्तियां प्रयुक्त होती है। तो अब बताइए कि इसमें से जो गलत विकल्प है वो कौन सा है। प्रश्न संख्या इकसठ को आप देख रहे हैं, जितने भी दिए हैं सभी सही हैं, कुछ गलत तो नहीं दिखाई दे रहा है। यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम डायनेमो करता है और विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का काम मोटर करता है। दोनों एक दूसरे की उल्टी युक्तियां हैं। बाकी रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा बनाने का काम बैटरी करती है और विद्युत ऊर्जा से प्रकाश और ऊष्मीय ऊर्जा बनाने का काम बल्ब करता है, तो सभी सही है। इसके बाद बासठवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकृति में चार प्रकार के मुख्य बल पाए जाते हैं, कौन सा कथन इससे संबंधित नहीं है वो आपको बताना है। तो गुरुत्वाकर्षण बल एक दुर्बल बल है, बहुत कमजोर होता है। दुर्बल नाभिकीय बल जो है ये बहुत कम दूरी तक काम करता है। विद्युत चुंबकीय बल जो है वो भी दुर्बल बल है और ये अनंत दूरी पर भी काम कर सकता है। प्रबल नाभिकीय बल जो है ये प्रबलतम प्राकृतिक बल है जो कि कम दूरी पर काम करता है। तो आप ये बताएं कि इसमें से गलत कौन सा है, जो मूल बल है उनके बारे में कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। तो सी वाला ऑप्शन इसमें से आप बाहर कर लीजिएगा। सी वाले में कहा गया है ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जो है ये एक वीक फोर्स है और which act even at infinite distance. तो असल में ये वीक फोर्स नहीं है, ये तो बड़ा स्ट्रांग फोर्स होता है और ये प्रबल बल है इसीलिए हम कहेंगे, और ये अनंत दूरी पर भी काम करता है। तो ये वाला ऑप्शन गलत दिया था। इसके बाद तिरसठवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। रिएक्टर दिया है और उसमें कौन सा मॉडरेटर यूज होता है उसकी जो अभिक्रिया है उसे नियंत्रित करने के लिए। तो बताएं जर्लिना में भारी जल का इस्तेमाल होता है, यानी डी डी टू ओ यानी हैवी वाटर जो है वो यूज़ होता है। पूर्णिमा वन जो है उसमें भारी जल यूज़ किया जाता है, ध्रुव में भी वही, और कामिनी में इस्तेमाल किया जाता है जल। तो इसमें आप बताएं तो देखिए इसमें जो सही सुमेलित नहीं है वो ढूंढना है। तो इसका जो बी वाला ऑप्शन है उसको हम निकाल देंगे। अब ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि इसमें कोई मंदक इस्तेमाल नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे भारी जल वाला ऑप्शन हम नहीं मानेंगे। इसके बाद चौंसठवें नंबर के क्वेश्चन को आप देख रहे हैं, कौन सा सही सुमेलित है आपको बताना है। तो ठोस ठोस से द्रव बनने की जो प्रक्रिया है उसको हम कहते हैं वाष्पीकरण, ठीक है। ठोस से द्रव अगर बदल रहा है, पदार्थ की अवस्था परिवर्तन हो रहा है, तो उस प्रक्रिया को हम कहेंगे वाष्पीकरण। ठोस से गैस बनने की प्रक्रिया संघनन कहलाती है, ऐसा दिया हुआ है। ठोस, यहाँ आप देख रहे हैं गैस से ठोस बनने की जो प्रक्रिया है, गैस से सीधे सीधे ठोस बनने की प्रक्रिया ऊर्ध्वपातन उत्क्रमण कहलाती है, ठीक है, सब्लिमेशन रिवर्सल कहलाती है। और गैस से द्रव बनने की जो प्रक्रिया है वो गलन कहलाती है। तो बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। अब ये जो चौंसठवां है इसमें एकमात्र जो ऊर्ध्वपातन उत्क्रमण दिया है, यानी ऊर्ध्वपातन का उल्टा, वो वाला सही है, बाकी जितना है वो ठीक है। अगर ठोस से गैस बनने की प्रक्रिया सीधे सीधे होती, यानी पहली स्टेज से सीधे सीधे तीसरी स्टेज में ट्रांसफर हो जाना, तो उसको हम कहते हैं कि ये सब्लिमेशन है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, सब्लिमेशन का रिवर्स प्रोसेस हो रहा है, तो ये ठीक दिया है। बाकी जितने हैं गलत दिए हैं। ठोस से द्रव बनने की प्रक्रिया जो है वो द्रवीकरण होती है या गलन कहलाती है। बाकी द्रव से गैस बनना ये वाष्पीकरण होता है। द्रव से ठोस बनना जो है ये जमने की प्रक्रिया यानी फ्रीजिंग का फ्रीजिंग का प्रोसेस होता है। और बाकी कंडेंसेशन जो है वो गैस से लिक्विड में कन्वर्ट होने का प्रोसेस है। तो कुल मिलाकर इसका सी वाला ऑप्शन परफेक्ट है। 65 को देखते हैं। जे जे थॉम्सन को इलेक्ट्रॉन की खोज के कारण कौन से वर्ष में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 65, इसमें सिर्फ वर्ष आपको चुनना था और इसमें से राइट आंसर होगा डी वाला। 1906 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था और ये भौतिक विज्ञान का नोबेल था, ध्यान दीजिएगा, ये केमिस्ट्री का नोबेल नहीं था, फिजिक्स का नोबेल था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छाछठ को देखते हैं। नोबेल पुरस्कार जब दिए जाने शुरू किए गए 1901 में, तो भी पहला जो नोबेल पुरस्कार है वो भौतिकी में ही दिया गया, प्रोफेसर रॉन्टजन को एक्स किरणों के आविष्कार के लिए। लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल लगभग कितने दिनों का होता है और मानव शरीर में कुल मिलाकर कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं? हड्डियों की संख्या नहीं बल्कि मसल्स का नंबर पूछ रहा है, तो बताएं। और इसका जो छाछठवां क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा वो इसमें देखें सी वाला होगा। 120 दिन का जीवन काल लगभग लाल रक्त कणिकाओं का होता है, इनकी आयु ज़्यादा होती है, सफ़ेद वालों की कम होती है। तो 120 दिन का जीवन काल होता है और छह सौ उनतालीस मांसपेशियां मनुष्य के शरीर में होती हैं। प्रश्न संख्या सड़सठ को देखते हैं। ओराइजा सटाइवा, ये क्या है? वानस्पतिक नाम। अब बताइए कि ये कौन सी फसल का वैज्ञानिक या वानस्पतिक नाम है और ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस हमको, हम किसे वैज्ञानिक तौर पे कहते हैं? मतलब उसका मूल नाम तो कुछ और है जो कि हम प्रचलित तौर पे इस्तेमाल करते हैं, प्रयोगशाला वाला वैज्ञानिक नाम जो है वो यहाँ दिया हुआ है। तो बताएं यहाँ फसलों के नाम दिए हैं और आप जानते हैं कि ओराइजा सटाइवा कहा जाता है जो भारतीय धान होता है, धान की हर प्रजाति को ओराइजा सटाइवा नहीं कहते हैं, लेकिन जो धान चावल हम लोग खाते हैं उसको कहते हैं। और सरसों का वैज्ञानिक नाम होता है ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस। तो इसमें से हम ए वाले ऑप्शन को चुनेंगे, धान है और मतलब चावल वही बात है, और सरसों। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ए को चुना हमने। अड़सठवें को देखते हैं। अड़सठवें में कहा जा रहा है कि दो फसलों में गुणसूत्रों की संख्या बराबर है और ये दो फसलें कौन कौन सी हैं बताइए। समान गुणसूत्रों की संख्या है और इसमें से अगर आप देखें तो करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा। तंबाकू और आलू दोनों में, दोनों सोलेनेसी कुल के हैं तो इसमें गुणसूत्रों की संख्या जो है वो समान होती है। टमाटर में 24 होती है, तंबाकू में 48 होती है, आलू में भी 48 होती है, गेहूं में 42 होती है। इसके बाद उनहत्तरवें प्रश्न को देखें।
नीचे चार जानवरों के नाम दिए हैं, मतलब जीवों के नाम दिए हैं असल में, और आपको ये बताना है कि कौन से जानवर में गुणसूत्रों की संख्या सबसे ज़्यादा होती है। तो इसमें आप देखें कबूतर, घोड़ा, मेढक और बिल्ली, बताइए। तो देखें कबूतर में 80 गुणसूत्र पाए जाते हैं। अब ये आप आकार पर मत चले जाइएगा कि कोई जीव जो है वो बहुत बड़े आकार का है तो उसमें ज़्यादा गुणसूत्र होंगे, ऐसा नहीं है, इस पर कोई बात निर्भर नहीं करती है। कबूतर में 80 गुणसूत्र पाए जाते हैं, घोड़े में चौंसठ पाए जाते हैं, मेढक में 26 और बिल्ली में 38। तो सबसे कम किसमें पाए जाते हैं? मेढक में, और सबसे ज़्यादा किसमें? कबूतर में। तो इसमें से हम चुनेंगे किसको? डी वाले ऑप्शन को, कबूतर और मेढक वाला जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करेंगे। प्रश्न संख्या सत्तर को देखिए, नीचे चार फसलें दी हैं। अब इसमें भी वही बात कि सबसे सबसे ज़्यादा गुणसूत्र किसमें होते हैं और सबसे कम गुणसूत्र किसमें होते हैं, ये आपको बताना है। तो मक्का, मटर, प्याज और नींबू है। अब बताएं इसमें से, तो देखिए इसका बी वाला हो जाएगा। नींबू में जो है सबसे ज़्यादा गुणसूत्र होते हैं, कितने होते हैं? तो 18 से लेकर 36, और बाकी आप देख रहे हैं मटर में जो है वो 14 पाए जाते हैं सबसे कम, प्याज में 16 होते हैं, मक्के में 20 होते हैं। तो वही आसपास का ही है, लेकिन इसमें से हमें चुनना था तो हम बी को चुनते हैं। ठीक है, बी वाले ऑप्शन को हमने सेलेक्ट किया। अब आगे चलते हैं। तो सत्तरवें प्रश्न का जो सही जवाब था वो इसमें बी वाला था, बी को हम चुन लेते हैं और आगे चलते हैं। नींबू और मटर को हमने चुना है। इसके बाद इकहत्तरवें प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित जानवरों को आरोही क्रम में आपको व्यवस्थित करना है गुणसूत्रों की संख्या के आधार पर। तो चिंपैंजी, मानव, कुत्ता और खरगोश दिया हुआ है, इनको आपको अरेंज करके देखना है। तो इसमें आप देखें जो चिंपैंजी है उसके अंदर 48 गुणसूत्र पाए जाते हैं, मनुष्य में 46 होते हैं, कुत्ते में 78 गुणसूत्र होते हैं और खरगोश में 44 होते हैं। तो उस आधार पर अगर देखें तो जो ए वाला अरेंजमेंट है वो इसमें परफेक्ट है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बहत्तर को देखिए। सही विकल्प का आपको चयन करना है। शलजम में चरपराहट की जो वजह होती है, चरपराहट वाला स्वाद होता है उसका, तो उसके पीछे एंथोसाइनिन नाम का एक वर्णक होता है जो कि काम करता है। कैल्शियम ऑक्सीलेट वर्णक की वजह से, मतलब ये कैल्शियम ऑक्सीलेट जो है इसकी वजह से गाजर का रंग लाल होता है। वर्णक का मतलब वर्ण देने वाला यानी रंग देने वाला। लाइकोपिन की वजह से टमाटर लाल दिखाई देता है। तो अब आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न संख्या बहत्तर को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें डी हो जाएगा। डी का मतलब ये है कि केवल तीसरा सही है, ठीक है, केवल तीसरा वाला जो ऑप्शन है वही सही है, बाकी जितने भी हैं वो सब गलत है। पहले वाले को आप देखें, शलजम में जो चरपराहट का स्वाद होता है ना वो कैल्शियम ऑक्सीलेट की वजह से होता है, जबकि एंथोसाइनिन की वजह से गाजर लाल रंग का दिखाई देता है। और तीसरा वाला ठीक दिया है, लाइकोपिन वाला, वो हमने लगा दिया। इसके बाद तिहत्तरवें प्रश्न को देखते हैं। क्रॉप दिया है, वेराइटी दिया है, बताइए कि सही कौन सा है। तो चने की किस्म है क्लार्क 63, मटर की है पूसा 208, अरहर की है शारदा और शादरा है असल में ये, और सोयाबीन की है स्वर्ण रेखा। तो अब आप ये बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। तो अब इसमें ध्यान से देखें तो तिहत्तरवें का जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा। अरहर का जो दिया है वो ठीक दिया है, बाकी जितना है वो सब गड़बड़ है। जैसे कि चने का होगा पूसा 208, मटर का स्वर्ण रेखा होता है, क्लार्क 63 जो है वो सोयाबीन की प्रजाति है। तो सी वाले ऑप्शन को हमने इसमें से चुन लिया जो कि ठीक दिया है। प्रश्न संख्या चौहत्तर को देखते हैं। फसलें और किसमें दे रखी है। सरसों की प्रजाति है दुर्गामणि, मूंगफली की है बाला सरस्वती, गेहूं की है जूनागढ़ और धान की है सुजाता। सही कौन सा है आप बताइए।
तो इसमें से आप ए वाले को चुन लीजिए, सरसों वाला ठीक दिया है, बाकी जितने हैं सब गड़बड़ है। मूंगफली की प्रजाति है जूनागढ़, गेहूँ की है सुजाता और धान की है बाला सरस्वती। तो ए वाले ऑप्शन को हमने चुना और आगे बढ़ते हैं, मस्टर्ड वाला परफेक्ट है। प्रश्न संख्या पचहत्तर को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है, फसल और किस्म दे रखी है। मक्के की प्रजाति है ओल्ड चिक्सा और कपास की प्रजाति है हिमालयन वन टू थ्री, कॉफ़ी की प्रजाति है श्यामली और आलू की है कुफरी अलंकार। तो कुफरू कुफरी करके आलू का नाम इसमें आप प्रजातियों के नाम के तौर पर पहचान सकते हैं। सही कौन सा है ये आपको बताना है। तो 75 का वही एकमात्र सही भी है, ठीक है। डी वाला ऑप्शन वही आलू वाला ठीक है और इसे आप आराम से गेस करके भी पकड़ सकते थे, बाकी सब गलत दिया है। मतलब यह है कि मक्का की प्रजाति है हिमालयन, कपास की है श्यामली और कॉफ़ी जो है उसकी प्रजाति है ओल्ड चीक्स। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छिहत्तर को देखते हैं। इसमें कहा गया कि फूल गोभी में जो विपटेल नाम की बीमारी होती है वो किस वजह से यानी किस पदार्थ की कमी से होती है, और मार्श रोग मटर में लगता है वो किसकी कमी से होता है ये बताइए। तो अब देखें 76 का जो राइट आंसर है वो इसमें सी होगा। विपटेल की बीमारी मॉलिब्डेनम की कमी से और मार्श रोग जो होता है वो मैग्नीज की कमी से होता है। तो सी वाले ऑप्शन को हमने इसमें से सेलेक्ट किया है। प्रश्न संख्या सतहत्तर को देखते हैं। कांच के साथ मिलाने पर मैग्नीज डाइऑक्साइड जो है वो किस रंग का हो जाता है ये आपको बताना है, और कांच के साथ मिलाने पर कार्बन जो है वो किस रंग का रंग उपलब्ध कराता है या दिखाता है वो भी आपको बताना है। तो 77 और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। लाल और भूरा काला वाला जो इसमें ऑप्शन है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। लाल रंग ये मैग्नीज ऑक्साइड के मिलाने पर होता है, ध्यान दीजिएगा, और कार्बन की वजह से भूरा काला रंग दिखाई देता है। 78 को देखते हैं। कहा गया कि कांच के साथ मिलाने पर फेरिक ऑक्साइड कौन सा रंग दिखाता है, कांच किस रंग का हो जाता है ये बताना है आपको। और कोबाल्ट ऑक्साइड जो है वो गहरा रंग उपलब्ध कराता है, मतलब उसको उसको अगर आप कांच में मिला देते हैं तो गहरा रंग उपलब्ध होता है, लेकिन ये गहरा रंग कौन सा होता है ये आपको बताना है। तो 78 और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। लाल भूरा रंग जो है ये फेरिक ऑक्साइड की वजह से होता है और गहरा नीला रंग जो है वो कोबाल्ट ऑक्साइड की वजह से होता है, और इसलिए हमने सी वाले ऑप्शन को इसमें से सेलेक्ट किया है। प्रश्न संख्या उन्यासी को देखते हैं। इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। सबसे छोटा जंतु अमीबा है, सबसे छोटा स्तनधारी यानी मैमल जो है स्मॉलेस्ट वो रैट है, और सबसे छोटी मछली जो है वो गोबी फिश है। अब बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। यहाँ सबसे छोटे की बात की जा रही है, तो बी वाला ऑप्शन इसमें गलत है, मतलब बी का मतलब दूसरा गलत है, ठीक है। ये बी वाले ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लीजिए, ओनली टू दिया हुआ है ना, ये वाला। सबसे छोटा स्तनधारी कौन सा है? सबसे छोटा स्तनधारी छछूंदर होती है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अस्सी को देखते हैं। सबसे गलत विकल्प कौन सा है, मतलब इसमें से कुल मिलाकर आपको गलत विकल्प का चयन करना था। तो सबसे बड़ी हड्डी जो है वो फीमर होती है मनुष्य के शरीर में। सबसे छोटी हड्डी कान में पाई जाती है, स्टेपी होती है, स्टेपीज होती है असल में। सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो यकृत होती है। अब बताइए कि और सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि यानी जो इंडोक्राइन ग्लैंड होती है वो पीनल ग्लैंड होती है, यानी पीनियल ग्लैंड होती है। तो अब बताइए कि इसमें से गलत विकल्प कौन सा है। इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। और प्रश्न संख्या 80, इसका जो सही जवाब है वो इसमें डी हो जाएगा। सबसे बड़ी जो अंतःस्रावी ग्रंथि दिया हुआ है ना, ये गलत दिया है, ये पीनियल ग्लैंड नहीं होती है।
ये होती है थायराइड, अंतःस्रावी की बात हो रही है। बाकी सबसे बड़ी जो ग्रंथि होती है वो यकृत होती है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इक्यासी को देखिए। पूछा जा रहा है कि सही विकल्प कौन सा है, तो प्रतिरक्षा विज्ञान के जनक एडवर्ड जेनर थे, जीवाणु विज्ञान के जनक आर्थर टेंसले थे, इकोसिस्टम शब्द के इजादकर्ता रॉबर्ट कोच थे। अब बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। इक्यासीवें प्रश्न को आपने देखा तो इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा, ओनली फर्स्ट, केवल पहला वाला सही है, प्रतिरक्षा विज्ञान वाला, बाकी जितना है सब गलत है। जीवाणु विज्ञान के जनक रॉबर्ट कोच थे और इकोसिस्टम शब्द को देने वाले टांसले थे। प्रश्न संख्या बयासी को देखते हैं। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. वर्गिकी के जनक यानी फादर ऑफ टैक्सोनॉमी जो थे वो कौन है? जॉर्ज, जॉर्ज ये ग्रेगर जॉन मेंडल है, ठीक है, ग्रेगर जॉन मेंडल। और उसके बाद आनुवंशिकी के जनक जो है ये कॉर्लिनियस है, जबकि सूक्ष्म जैविकी यानी माइक्रोबायोलॉजी के जो फादर हैं वो लेविस पास्चर हैं, लुइस पास्चर या लेविस पास्चर आप कहिए। तो बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न संख्या बयासी, मिलान जो किया है कौन सा सही है? तो सी वाला आप इसमें से कर लीजिए, केवल तीसरा ही ठीक दिखाई दे रहा है, बाकी जितने हैं सब गड़बड़ है। असल में वर्गिकी जो शब्द आप देख रहे हैं ना, टैक्सोनॉमी, इसके जनक लीनियस थे, कार्ल लीनियस, और अनुवांशिकी के जनक थे मेंडल, जबकि सूक्ष्म जैविकी यानी माइक्रोबायोलॉजी वाला ठीक दिया है। इसके बाद प्रश्न संख्या तिरासी को देखते हैं। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. अब यहाँ जोहान सॉल्क जो है, ये जोनस सॉल्क इसमें लिखा हुआ है, तो इन्होंने इकोसिस्टम शब्द का इजाद किया था, जबकि जेम्स सिम्पसन जो है इन्होंने निश्चेतक के रूप में पहली बार क्लोरोफार्म का इस्तेमाल किया था। उससे पहले मरीजों का ऑपरेशन मेज में बांध कर होता था और लोग ऑपरेशन करवाने से अच्छा मर जाना समझते थे, क्योंकि जीती जागती अवस्था में शरीर को चीरा जाता था। इसके बाद एजी टैंसले का यहाँ जो योगदान है, ये पोलियो से बचाव के लिए टीके की खोज किए थे, तो सब उल्टा सीधा दिया है, वो देखकर मालूम हो रहा है। बताइए सही कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर 83 का जो राइट आंसर है वो इसमें सी वाला आप चुन लीजिए, केवल दूसरा वाला जो दिया है वो ठीक दिया है, क्लोरोफार्म के इस्तेमाल की बात की जा रही है। जोहान सॉल्क जो है ये क्या करते हैं, सॉल्क वैक्सीन बनाते हैं, जिसे कि आप पोलियो की वैक्सीन कहते हैं। और इकोसिस्टम का जो इकोसिस्टम शब्द है उसका सबसे पहले इस्तेमाल या प्रतिपादन ये आर्थर टेंसले ने किया था। तो इसमें अब देखिए एजी टेंसले दिया जाता है ना, तो आर्थर टेंसले उनका नाम था असल में, उन्होंने ये इकोसिस्टम शब्द जो है वो इस्तेमाल किया था। तो सी वाले ऑप्शन को हमने चुना, केवल दूसरा सही है। प्रश्न संख्या चौरासी को देखते हैं। सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. अब यहाँ पे प्रोडक्ट और सोर्स दे रखा है, तो अफीम जो है वो फल से प्राप्त होता है, मतलब पौधे का जो फल वाला भाग है वहाँ से प्राप्त करते हैं। हींग को हम लोग जड़ों से प्राप्त करते हैं, रबर को हम लोग तने से प्राप्त करते हैं, और कुनैन जो है वो पत्तियों से प्राप्त होता है। तो बताएं कि इसमें से गलत कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 84, और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा। ये जो कुनैन दिया हुआ है ना, ये पत्तियों से नहीं प्राप्त होता है, बल्कि पेड़ पेड़ की छाल से प्राप्त होता है। प्रश्न संख्या पचासी, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो लार्जेस्ट प्लांट एक यानी सबसे बड़ा जो पादप अंड है वो साइकस का पौधा है। सबसे छोटा जो क्रोमोसोम है वो असल में साइकस का पौधा है, और सबसे बड़ा पुमंग जो है वो भी साइकस के पौधे से ही प्राप्त होता है। सबसे बड़ा बीजांड भी साइकस के पौधे का ही होता है। तो अब बताइए कि इसमें से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन कौन सी है। बी वाला गलत है, ठीक है। सबसे छोटा क्रोमोसोम जो दिया है, सबसे छोटा क्रोमोसोम शैवाल में पाया जाता है, बाकी सब जो है वो ठीक दिए हैं। तो इसमें से हम बी वाले ऑप्शन को बाहर कर लेते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छियासी में पूछ लिया गया कि जीरोप्थैलेमिया जो रोग होता है वो किसकी कमी से, यानी किस विटामिन की कमी से होता है। इसमें रेटिनॉल, थायमिन सब रासायनिक नाम दिया हुआ है विटामिनों के। और आप जानते हैं कि जो विटामिन ए होता है जिसे कि आप रेटिनॉल कहते हैं, उसकी वजह से जीरोप्थैमिया ये जो रोग है ये पकड़ लेता है। तो इसमें से ए वाले ऑप्शन को हम चुन लेते हैं, रेटिनॉल। प्रश्न संख्या सत्तासी को देखते हैं। यहाँ कहा गया कि क्वाशिरकोर जो रोग है ये निम्नलिखित में से किसकी कमी से होता है? टोकोफेरॉल की कमी से, कैल्सीफेरॉल की कमी से, प्रोटीन की कमी से होता है कि एस्कॉर्बिक एसिड की कमी से हो जाता है? प्रश्न संख्या सत्तासी, ये जो क्वाशिरकोर रोग है ये प्रोटीन की कमी से होता है। प्रोटीन कम होगा तो शरीर को ये रोग पकड़ लेगा। इसके बाद अट्ठासीवें नंबर के प्रश्न को आप देखें, ऑस्टियोमैलेशिया ये कौन से पदार्थ की कमी से होता है और हेमरेज जो होता है ये किस पदार्थ की कमी से होता है? हेमरेज रोग, रक्त के थक्के बन जाते हैं जगह जगह। तो बताएं इसमें से कौन सा होगा? Question number 88, right answer इसका डी हो जाएगा। विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स हो जाता है और बड़ों में ऑस्टियोमैलेशिया हो जाता है। और आप जानते हैं कि ये जो हेमरेज है ये विटामिन के की कमी से होता है। तो इसमें से हम डी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं। डी को चुना, आगे चलते हैं नवासीवें को देखिए। यहाँ कहा गया कि सुर्रा नाम का एक रोग है जो कि एक मक्खी के द्वारा होता है। मक्खी कौन सी है? मतलब मक्खी इसमें वाहक का काम करती है। तो बताएं कि वो कौन सी फ्लाई होती है। नवासीवां, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा टेबेनस। ठीक है, टेबेनस नाम की ये मक्खी होती है जिसके कि वाहन करने से, मतलब इसके द्वारा ये रोग जो है ये फैलाया जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नब्बे नंबर का क्वेश्चन आप देख रहे हैं। इसमें कहा गया कि कौन सा रोग बीसीजी वैक्सीन के अंतर्गत आता है, मतलब उससे इसका निदान हो जाता है, और निम्नलिखित में से कौन सा टीएबी वैक्सीन के अंतर्गत आता है, मतलब उससे इसका रोग का समाधान होता है। ये दोनों रोगों के नाम आपको बताने हैं। दोनों रोगों की वैक्सीन दिया है, कभी-कभी उल्टा पूछ लेता है, रोग का नाम देके टीके का नाम पूछता है। बताएं इसमें नब्बे वाले में से कौन सा सही होगा? तो डी वाला चुन लीजिए, तपेदिक और टाइफाइड। तपेदिक जो है वो बीसीजी वाली जो वैक्सीन है उसके अंतर्गत आता है, और बाकी टाइफाइड जो है वो टीएबी के अंतर्गत आता है। तो इसमें से आप चुनेंगे डी वाले ऑप्शन को और आगे चलेंगे। तो डी को चुन लिया, आगे चलते हैं। इक्यानवे को देखिए, निम्नलिखित में से किस रोग के कारण मानव और पशु दोनों प्रभावित होते हैं? ऐसा कौन सा रोग है? एंथ्रेक्स है, डिप्थीरिया है, पेप्टिक अल्सर है, प्लेग है, कौन सा होता है? तो आप जानते हैं कि ये जो एंथ्रेक्स है इसमें आपको ये बताना है कि दोनों, मतलब मनुष्य और पशु दोनों प्रभावित होते हैं। तो ये मनुष्य सहित अधिकांश जानवरों में, ये नहीं कह सकते कि सभी जानवरों में होता है, लेकिन अधिकांश जानवरों में ये प्रभावित करता है। बाकी जितने रोग हैं उसमें डिप्थीरिया, पेप्टिक अल्सर और प्लेग, ये तीनों ही मनुष्यों के रोग हैं, ये जानवरों के रोग नहीं है। तो एंथ्रेक्स को आप बाहर कर लीजिए और यही हमारा सही जवाब है। 92 को देखते हैं। प्रश्न संख्या बानवे में कहा गया कि रोग दिया है और उसका संचरण का तरीका यानी मोड मोड ऑफ ट्रांसमिशन दे रखा है। आप बताएं कि गलत कौन सा है। तो हैजा जो है वो भोजन से फैलता है, साइट्रस कैंकर जो है वो वायु से फैलता है, और टाइफाइड जो है ये प्रत्यक्ष संपर्क अगर आप रोगी से रखेंगे तो आपको हो जाएगा, और प्लेग जो है वो हवा से फैलता है। तो आप बताइए गलत कौन सा है। प्रश्न संख्या बानवे, और इसका जो सही जवाब है वो इसमें सी हो जाएगा। देखिए गलत हमें तलाश करना था तो टाइफाइड वाला दिया है। टाइफाइड जो है वो दूषित पानी से होता है, पानी के अंदर अगर प्रदूषण है तो उससे टाइफाइड हो जाएगा, और ये आपने देखा सी वाला ऑप्शन। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तिरानवे को देखते हैं। Select the correct option. Ebola जो है ये मनुष्य और कुछ जानवरों को हो सकता है, खसरा जो है वो भी मनुष्य और कुछ जानवरों को हो सकता है, जीका वायरस जो है उसकी भी यही बात है, ये प्रभावित करता है दोनों को, और चिकन पॉक्स में भी वही बात है। तो बताएं इसमें सही कौन सा है। 93, तो ए वाला ऑप्शन ठीक है, बाकी जितने हैं सब गलत दिए हैं। इबोला जो है ये मनुष्य और कुछ जानवरों को प्रभावित करता है, तो ए वाला हमने सही चुन लिया है। बाकी देखें आप, जो मीजल यानी खसरा है वो असल में मनुष्यों के लिए है, मतलब मनुष्यों को ही प्रभावित करता है। जीका वायरस भी मनुष्यों का ही है। चिकन पॉक्स जो है वो भी मनुष्यों का है। नाम चिकन है तो क्या हुआ, चिकन को थोड़ा ही हो जाएगा। ये चिकन पॉक्स जो है ये मनुष्यों की बीमारी है, तो इसमें यही एकमात्र है जो कि जानवरों को भी होती है। इसके बाद 94 को देखते हैं, कौन सा रोग विषाणु के द्वारा संचरित होता है? तो anthrax, citrus canker, hepatitis B, diphtheria, विषाणु से होने वाले रोग। और आप 94 को देख रहे हैं, सी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। देखिए विषाणु से इसमें हेपेटाइटिस बी ही होता है, बाकी जितनी बीमारियां हैं जैसे कि एंथ्रेक्स है, साइट्रस कैंकर है, डिप्थीरिया है, ये सब जीवाणुओं की वजह से यानी बैक्टीरिया की वजह से होती है। तो इसमें से हम चुनेंगे किसको? हेपेटाइटिस बी को चुनेंगे। इसके बाद प्रश्न संख्या पंचानवे को देखते हैं, और हेपेटाइटिस भी कई प्रकार के होते हैं तो उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। कौन सा रोग जीवाणुओं से होता है? चिकनगुनिया होता है, पेप्टिक अल्सर हो जाता है, इबोला फैल जाता है या फिर खसरा हो जाता है, बताइए। तो देखिए जीवाणु से होने वाले जो रोग हैं उसमें पेप्टिक अल्सर होता है, वो जीवाणुओं से हो सकता है, हालांकि उसके और भी कारण होते हैं लेकिन ये भी एक कारण है। बाकी विषाणुओं से होने वाले जो रोग हैं उसमें चिकनगुनिया, इबोला और खसरा ये तीनों आते हैं। तो अब इसमें से हमें बी वाले ऑप्शन को चुन लेना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छियानवे को देखते हैं। कहा जा रहा है कि सीसा संचायक सेल जो होती है उसका विद्युत वाहक बल यानी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जो है वो कितना होता है, कितनी मात्रा उसकी होती है वो बताइए। और ध्यान दीजिएगा कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जो है ना इसको वोल्ट में नापते हैं, और छः सेल वाली जो कार की बैटरी है उसका इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कितना होता है ये भी साथ में आपको बताना पड़ेगा। तो बताएं, 96 डी वाला ऑप्शन इसमें परफेक्ट होगा। सीसा संचायक सेल यानी लेड एक्यूमुलेटर सेल जो होती है उसके लिए इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का मान कितना होता है, दो वोल्ट का होता है। और छः सेल वाली जो कार की बैटरी होती है उसके लिए बारह होता है। तो हम डी वाले को चुन लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सत्तानवे को देखिए। किस ध्वनि की स्रोत की तीव्रता लगभग 180 डेसिबल से लेकर 190 के बीच में होती है? मतलब इसमें से किसकी होती है? आर्केस्ट्रा जब बजता है तब इतनी ध्वनि पैदा होती है, मिसाइल छोड़ी जाती है तब 180 से 190 के बीच में डेसिबल में ध्वनि होती है, या सायरन बजता है या रॉकेट लॉन्च होता है, कब होता है ऐसा? तो ये ज़्यादा ध्वनि है, मतलब जो हमारा सुनने का स्तर है उससे कहीं ज़्यादा बहरेपन की संभावना बढ़ जाती है। फिलहाल इसमें करेक्ट आंसर बी होगा, मिसाइल के लॉन्च होने पर ऐसा होता है। एक ये 180 से लेकर 190 के बीच में शोर उत्पन्न होता है जो कि रॉकेट से भी ज़्यादा होता है। ऑर्केस्ट्रा और रॉकेट इससे कम आवाज़ पैदा करते हैं। हाँ, सायरन की जो ध्वनि की तीव्रता होती है वो ज़्यादा होती है, वो 190 से लेकर 200, तो उसका उद्देश्य तो सुनाना होता ही है। तो इसमें से बी वाले ऑप्शन को चुना, मिसाइल। अंठानवे नंबर के क्वेश्चन को देखिए, किस गैस में ध्वनि की तीव्रता या आप कहें कि ध्वनि की गति ये 25 डिग्री सेल्सियस पे सबसे कम होती है। ठोसों में ध्वनि की रफ्तार सबसे ज़्यादा होती है। अब यहाँ पर बात हो रही है गैस की और तापमान भी दिया हुआ है, तो बताइए हाइड्रोजन सबसे कम किस में होती है? हाइड्रोजन में होती है, हीलियम में होती है, ऑक्सीजन या सल्फर डाइऑक्साइड। तो आप जानते हैं कि इसमें अगर देखा जाए तो सल्फर डाइऑक्साइड में होती है 213, बाकी हीलियम में होती है नौ सौ पैंसठ मीटर प्रति सेकेंड, ऑक्सीजन में 316 और बारह सौ चौरासी होती है हाइड्रोजन में। तो इसमें से हम डी वाले ऑप्शन को बाहर कर लेंगे, टेम्परेचर भी ध्यान देना है। इसके बाद आप देखें 99 को क्वेश्चन नंबर निन्यानवे आपसे पूछ रहा था कि जो पदार्थ दिए हैं उनका आरोही क्रम क्या होगा। आरोही क्रम में छोटे से शुरू करके बड़े वाले की तरफ जाते हैं, और हाँ इनके अपवर्तनांक के आधार पर आपको ये फैसला लेना है। तो बताएं इसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका क्या होगा। पानी दिया है, क्राउन क्राउन ग्लास दिया हुआ है, फ्लिंट ग्लास दिया है और हीरा दिया है।
तो हीरे का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है तो उसको तो आप सबसे लास्ट में रखेंगे। अब इसमें देख लीजिए कि ऐसा कौन सा विकल्प है जिसमें कि चौथा वाला सबसे अंत में है तो वो शुरुआत में ही दिखाई दे रहा है है ना? ये देखिए। तो एक को आपने पकड़ा, सारा जि, जि, जितनी भी चीज़ें इसमें है सबका समाधान हो गया। ए वाले ऑप्शन को हमने सेलेक्ट कर लिया, ये पहले से ही व्यवस्थित है। सबसे कम होता है पानी का, उसके बाद क्राउन ग्लास का, फिर फ्लिंट का होता है, सबसे ज़्यादा हीरे का होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सौ को देखते हैं, यानी वन हंड्रेड। प्रकाश की गति तारपीन के तेल में कितने मीटर प्रति सेकंड होती है, जरा बताइए। तारपीन के तेल में, यानी एक द्रव वाला माध्यम है और ये कैसा है, गाढ़ा तेल है, तो बताइए। और प्रश्न संख्या 100 जो है, इसमें आप देखें बी वाला ऑप्शन दो दशमलव जीरो चार गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, ये होती है प्रकाश की चाल। तो पूछा जा सकता है। अब इसके लिए आप ये कर सकते हैं कि प्रकाश की चाल अलग अलग माध्यमों में देख लीजिएगा। तो इस टेस्ट में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।